Hello friends, welcome to you for watching my video. अगर हिंदी में ऐसा वाक्य हो तो उसे कैसे हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। जैसे वह छोटी छोटी बातों पर रोने लगती है, आप छोटी छोटी बातों पर झगड़ा करने लगते हो, वह छोटी छोटी बातों पर गुस्सा क्यों हो जाती है, आप लोग छोटी छोटी बातों पर बहस क्यों करते हो। सो गाइड्स, ऐसे वाक्य हमें अपने डेली लाइफ में सुनने को मिलता है। तो चलिए देखते हैं कैसे ऐसे वाक्यों को हम लोग हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। Over small things, over small things means होता है छोटी छोटी बातों पर या छोटी छोटी चीज़ों पर, ऐसे वाक्य हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ पर स्ट्रक्चर लिखा हुआ है, पहले हम लोग सेंटेंस लिखेंगे, फिर उसके बाद ओवर स्मॉल थिंग्स लिखेंगे। सेंटेंस जिस टेंस में होगा उस टेंस में लिखेंगे। तो ज़्यादातर के प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में ऐसा वाक्य को लिखा जाता है। पहला वाक्य है, वह छोटी छोटी बातों पर रोने लगती है। She begins to cry over small things. So guides, यहाँ पर बिगेंस टू का प्रयोग किया गया है लगा लगी लगे के लिए, यानी प्रारंभ होने के लिए। अगला वाक्य है, आप छोटे छोटे बातों पर झगड़ा करने लगते हो। You start quarrelling over small thing. So guides, इस वाक्य में स्टार्ट का प्रयोग किया गया है। चाहे हम स्टार्ट का प्रयोग करें, चाहे हम बिगेंस टू का प्रयोग करें। बिगेंस टू के साथ वर्ब के साथ आईएनजी का प्रयोग नहीं होता है, स्टार्ट के साथ आईएनजी का प्रयोग होता है। अगला वाक्य है, वह छोटी छोटी बातों पर गुस्सा क्यों हो जाती है। वह छोटी छोटी बातों पर गुस्सा क्यों हो जाती है। Why does she get angry over small things. अगला वाक्य है, आप लोग छोटी छोटी बातों पर बहस क्यों करते हो। आप लोग छोटी छोटी बातों पर बहस क्यों करते हो। Why do you argue over small things. Hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि इस तरह से ऐसे वाक्यों को हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। सो गाइड्स, यदि आपको मेरा वीडियो समझ में आया होगा और कुछ अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आपसे रिक्वेस्ट है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस चैनल पर हम लोग इसी तरह से पढ़ते लिखते सीखते हुए चलेंगे। Thank you watching my video.